Exercise 11A question number 2 क्या कहता है, फाइंड द गेन और लॉस परसेंट व्हेन. चार है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दिया हुआ है चारों क्वेश्चंस में। ये नहीं बतला रहा है कि लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है, दोनों पूछ रहा है कि गेन हो रहा है तो गेन परसेंट बतलाइए और यदि लॉस हो रहा है तो लॉस परसेंट बतलाइए। कोई बड़ी बात नहीं है, इजीली हम लोग इसको समझ सकते हैं। पहले क्वेश्चन को देखो, कॉस्ट प्राइस है 2400 और सेलिंग प्राइस है twenty, twenty five hundred ninety two, two thousand five hundred ninety two. Obvious है सेलिंग प्राइस जितना तुम्हारा लगा किसी चीज़ को ख़रीदने में, बेचने में तुम्हें उससे ज़्यादा मिल रहा है, बहुत खुशी होगी। ये खुशी क्यों हो रही है तुम्हें? क्योंकि तुम्हें गेन हुआ है, यू आर इन प्रॉफिट। तो ऑब्वियस है कि इसमें प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कितना होगा, इस तरह क्वेश्चंस को बनाते कैसे हैं, पहले हम लोग इसका प्रॉफिट निकाल लेंगे, या लॉस हो रहा है तो लॉस निकाल लेंगे। उसके बाद एक फार्मूला है, हम लोग उसको यूज़ करेंगे, ये निकल जाएगा। देखो कैसे निकलता है ये। ये हमारे पास आ गया, हम्म, क्या होगा इसमें, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट। और always remember when selling price is greater than CP there is a profit, हमेशा उसमें प्रॉफिट होता है। ये कितना हो जाएगा, S P minus C P, two thousand five hundred ninety two minus twenty four hundred, ठीक है। ये हमारे पास कितना आ गया, रुपीज़ वन नाइन्टी टू। माइनस करोगे तो ये इतना ही आ जाएगा। अब इसमें प्रॉफिट हुआ है तो हमें प्रॉफिट परसेंटेज निकालने के लिए कह रहा है, प्रॉफिट परसेंटेज प्रॉफिट, ठीक है। यदि कहीं गेन कहता है तो तुम उसको गेन भी कह लिख सकते हो, प्रॉफिट और गेन दोनों टर्म इसमें यूज होता है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन सीपी। हमेशा प्रॉफिट या लॉस जब भी हम लोग ये बतला चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में, ठीक है ना, हमें प्रॉफिट या लॉस जो भी होता है वो हमारे कॉस्ट प्राइस पे होता है। अल्टीमेटली पहले हमारा वही लगता है। पहले जब तुम कोई चीज़ खरीदते हो तभी ना उसको बेचते हो, और बेचने के चक्कर में ही लॉस होता है या प्रॉफिट होता है। तो पहले तुम्हारा कॉस्ट प्राइस ही आता है, ये नहीं है कि तुमने सामान कोई ख़रीदा नहीं और उसको बेच मारा, ऐसा नहीं हो सकता। तो जो भी तुम्हें प्रॉफिट या लॉस होगा वो तुम्हारे कॉस्ट प्राइस पे ही होता है। इसलिए profit upon C P into hundred, ये सिंपल सा फार्मूला है इसका। कितना हो जाएगा, प्रॉफिट है 192, कॉस्ट प्राइस कितना है 2400 इंटू हंड्रेड। सॉल्व कर लो इसको, इस जीरो से ये जीरो गया, इसको तुम कितने से काटोगे, एट, एट से काटो सीधे। तुम यदि छोटे नंबर से चाहो तो काटना स्टार्ट कर सकते हो, हम बड़े नंबर से इसको काट रहे हैं ताकि थोड़ा कैलकुलेशन कम हो। 8 से होगा तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा एट टू ज़ा सिक्सटीन, थर्टी टू, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू। अब 3 से कटेगा ये, हाँ, बिल्कुल कटेगा, 3 से ये कटेगा 8 टाइम्स। कहने का मतलब ये 8% हमारा परसेंटेज गेन जो है इसमें वही हमारा निकला, क्या निकला, एट परसेंट इसमें हमें प्रॉफिट हुआ, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन देखो, अब इसी, इसी तरह हम लोग बनाते चले जाते हैं। यदि कहीं तुम्हें लग रहा है कि सेलिंग प्राइस, जैसे यहाँ देखो कॉस्ट प्राइस सोलह सौ पचास रुपये, वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, और बेचने पर उसको मिला one thousand four hundred fifty two, इसको कम मिला। खुश होने वाली बात तो है नहीं। क्यों खुश होने वाली बात नहीं है? क्योंकि लॉस लग गया बेचारे को। हम लोग लॉस इसका कैसे निकालेंगे, ठीक है। लॉस का मतलब होता है इसका ठीक उल्टा हो जाता है, कॉस्ट प्राइस से हम लोग सेलिंग प्राइस को माइनस करते हैं। ये हो जाएगा sixteen fifty minus fourteen fifty two, fine. यहाँ पर भी, यहाँ पर भी ध्यान रखना, रुपीस या रुपीस का सिंबल हम नहीं दे रहे हैं, ठीक है ना। तुम लोग ऐसी गलती नहीं करना। ये जो मेन चीज़ है ये तुम लोगों को हम ये नहीं कि बना दे रहे हैं और तुम उतार लो। मेन हमारे ये जो क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं इसका मेन पर्पस होता है तुम लोगों को समझा देना कि यदि कहीं कोई दिक्कत है तो कैसे बनेगा, वो बनाना तुमको खुद ही है, तो इतनी चीज़ का याद रखना। ये हो गया हमारे पास, ये कितना आ गया सिक्सटीन फिफ्टी माइनस फोर्टीन फिफ्टी टू। अच्छा, यदि ये फिफ्टी रहता और ये सिक्सटीन फिफ्टी रहता तो टू हंड्रेड आता, लेकिन ये दो बढ़ा हुआ है तो वो घट जाएगा, तो ये वन नाइन्टी एट हो जाएगा। टू हंड्रेड से घट के वन तो माइनस करो वन हंड्रेड, ये जनरली जो शॉर्टकट होता है माइनस करने का वो बतला रहे हैं। सिक्सटीन फिफ्टी फोर्टीन फिफ्टी, यदि इतना रहता तो टू हंड्रेड आता ना, लेकिन हमने फोर्टीन फिफ्टी माइनस किया है जो कि माइनस हो रहा है फिफ्टी टू, तो ऐसे टू हंड्रेड आया, ये टू और माइनस हो जाएगा तो वन नाइन्टी एट हो जाएगा। तो ये जो है लॉस हमारे पास आया वन नाइन्टी एट। परसेंटेज लॉस का फॉर्मूला यही चीज़ है, सिर्फ इसमें प्रॉफिट के बदले लॉस हो जाता है। Loss upon C P into hundred, कितना आ गया हमारे पास one ninety eight upon cost price sixteen fifty into hundred. इसको सॉल्व कर लो, ये जीरो से ये जीरो गया, फाइव से काटो इसको तो थ्री टाइम्स थ्री टाइम्स और ये फाइव से टू टाइम्स, थर्टी थ्री आ गया और ये हो गया। देखो ये इलेवन से कट जाएगा, इलेवन से ये थ्री टाइम्स कटेगा, ये कटेगा वन टाइम्स और एट टाइम्स, ठीक है। और ये थ्री से ये कितना टाइम्स कट जाएगा, सिक्स टाइम कट गया, हमारे पास आ गया ट्वेल्व परसेंट। ट्वेल्व परसेंट क्या <clears throat> लॉस, इसको ट्वेल्व परसेंट का लॉस हो गया इस डीलिंग में बेचारे को। अब थर्ड पे आओ, ये कहता है कॉस्ट प्राइस ट्वेल्व थाउजेंड और सेलिंग प्राइस ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड, बारह हज़ार में ख़रीदा और बेचने पर उसको मिला बारह हज़ार आठ सौ, ज़्यादा मिला, कहने का मतलब प्रॉफिट में है वो। प्रॉफिट कैसे निकालेंगे हम लोग, प्रॉफिट इसका हो जाएगा selling price minus cost price, twelve thousand eight hundred minus twelve thousand, ये आ गया हमारे पास रुपीज़ एट हंड्रेड। ये इसको प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंटेज सेम यही चीज़ है, परसेंटेज प्रॉफिट, ठीक है।
एक चीज़ और है इसमें, मैंने इसके पहले वाले क्वेश्चन में कहा था कि क्वेश्चन बहुत तरह से बन सकता है। ये तो फार्मूले पर डाल दे रहे हैं, एक बार हम लोग जरा इसको यूनिटरी मेथड से बना के देखते हैं। इसको हटाओ, देखो ये यूनिटरी मेथड से कैसे बनेगा, ठीक है। यदि तुम इसको फार्मूला पर डालोगे तो सिंपली इसका कितना आ जाएगा, परसेंटेज प्रॉफिट का मतलब हो गया profit upon CP into hundred, यही हुआ ना। इसको इससे काटो, ये से इससे ये कट गया, और ये हमारे पास इसका आंसर मतलब कि फ्रैक्शन में ही आएगा। देखो कितना होगा, ये हो गया फोर से ये ट्वेंटी टाइम्स और ये थ्री टाइम्स, ये आ गया ट्वेंटी अपॉन थ्री परसेंट, इसका मतलब हो गया six, six into two upon three percent, यही इसका आंसर आना चाहिए। हम लोग एक बार इसको ये जो यूनिटरी मेथड है उससे सॉल्व करके देखते हैं। हर एक तरीका हमें आना चाहिए, एक ही पर फिक्स होकर नहीं आना चाहिए। हम लोग फार्मूला यूज़ कर रहे हैं। अब जरा यूनिटरी, जाओ यहाँ से जाओ, चलो जाओ जाओ काम करना दो, ठीक है। टफ ही है, टफ, अरे जाओ ना यार जाओ, ठीक है। ये हमारे पास आ गया। तो देखो ये कैसे निकलेगा यूनिटरी मेथड से। सिंपल सा चीज़ है कि एट हंड्रेड क्या कह रहा है कि तो यूनिटरी मेथड में परसेंटेज निकालना है तो हमें यही निकाल लेना है कि इतने रुपीस पे इसको इतने का प्रॉफिट हो रहा है तो हंड्रेड पे कितने का होगा। कहने का मतलब कि सीपी जब ट्वेल्व थाउजेंड है, ठीक है, तो उसको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, उसको प्रॉफिट हो रहा है एट हंड्रेड का। यदि सीपी वन रुपीज़ होगा तो इसको प्रॉफिट होगा eight hundred upon twelve thousand का। और जब सीपी यदि हंड्रेड हो जाए, परसेंटेज निकालना है ना, तो निकालेंगे तो ये हो जाएगा eight hundred upon twelve thousand into hundred, ठीक है, यही उसका परसेंटेज प्रॉफिट होगा। देख लो यही चीज़ आ गया eight hundred upon twelve thousand into hundred. इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास यही आंसर आएगा six whole into upon three percent, ठीक है, यही आ गया। इसको भी हम लोग यूनिटी मेथड से निकाल के देखते हैं। सबसे पहले देखो कि इसको लॉस हुआ है या प्रॉफिट हुआ है। कॉस्ट प्राइस एटीन हंड्रेड और सेलिंग प्राइस सिक्सटीन हंड्रेड इलेवन, बहुत लॉस हो गया बेचारे को, कम ही पैसा मिला, जितना लगाया था उससे कम मिला बेचने पे, इसको लॉस हो गया, ठीक है। लॉस हमारे पास कितना आ गया, cost price minus selling price, मतलब एटीन हंड्रेड माइनस सिक्सटीन इलेवन, ये हमारे पास कितना आ गया, एटीन हंड्रेड से सिक्सटीन ज़्यादा तो टू हंड्रेड होगा, टू हंड्रेड में से इलेवन है तो वन एट्टी नाइन, सही है, हम कहीं गलत तो नहीं है। Nine plus one ten, eight plus one nine plus ten, sixteen one seventeen eighteen, ठीक है। ये इसी तरह से निकाल लो, ठीक है। When कॉस्ट प्राइस इज, हम स्टेटमेंट भी लिख दे रहे हैं तुम लोगों के लिए, ठीक है। When cost price is rupees one hundred eight thousand, profit नहीं लॉस होगा इसमें, ठीक है ना, लॉस इज 189, ठीक है। When CP is rupees 1, loss is rupees 189 upon 1800, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या आया, when CP is percentage का निकालना है तो हम लोग हंड्रेड पे ही निकालेंगे। क्या आ जाएगा हमारे पास, 189 अपॉन 1800 इंटू हंड्रेड, ठीक है ना। इससे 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 ये कट गया, ठीक है। अब देखो ये कट सकता है क्या, ये नो नो ये कटेगा, 3 से कटेगा, ये 3 से कटेगा 6 टाइम्स और ये कटेगा 6 और 3 टाइम्स, फाइन। ये भी और कटेगा 3 से, 3 से ये 2 टाइम्स और ये कटेगा 21 टाइम्स। हमारे पास आ गया 21 अपॉन टू परसेंट, हंड्रेड में इसको निकाला है हमने, तो ये आ जाएगा कितना हो गया ये 10 होल वन अपॉन टू परसेंट। कहने का मतलब कि इसको जो लॉस हुआ वन रुपीज़ वन एटी नाइन का परसेंटेज टर्म में इतने परसेंट का उसको लॉस हो गया। Exercise 11A question number third, कहने के लिए एक ही क्वेश्चन है लेकिन इसमें 4 क्वेश्चन है, ठीक है। सब में एसपी दिया हुआ है, गेन परसेंट है या लॉस परसेंट है वो दिया हुआ है। कहता है फाइंड द सीपी। इसको हम लोग फार्मूले से बना सकते हैं और यूनिटी मेथड से ही बना सकते हैं। फार्मूला कौन सा लगेगा, वो एक फार्मूला इसके पहले वाले क्वेश्चन में हम लोगों ने यूज़ किया था, याद होगा तुम लोगों को। वो इसमें उसमें हम लोग क्या निकालते थे, सेलिंग प्राइस निकालते थे। ये वाला फार्मूला याद है ना, selling price equals to 100 plus gain percent हाँ अपॉन 100 इंटू सी पी। यदि यहाँ लॉस होता था तो लॉस माइनस लॉस परसेंट होता था, याद है। इसमें कुछ नहीं करना है, सीपी वाले को इधर ही रहने देना है, बाकी सबको उधर ट्रांसपोज कर देना है। तो ये 100 ट्रांसपोज होगा तो देखो अब ये सीपी हम लोग साइड चेंज करके लिख रहे हैं, सीपी को इधर लिया, बाकी सबको ऐसे करते हैं। सीपी इधर ही रहेगा, इसको हम लोग इधर भेज रहे हैं और अल्टीमेटली साइड चेंज कर रहे हैं। तो जब इधर ट्रांसपोज होगा तो ये हो जाएगा 100 इंटू एस पी, ठीक है। इधर डिवीजन उधर जाके मल्टीप्लाई हो गया और ये होल पार्ट सीपी से मल्टीप्लाई है तो इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो जाता है 100 प्लस गेन परसेंट। यदि लॉस है तो माइनस लॉस परसेंट। इस फॉर्मूले का देखो सीपी निकालने के लिए कह रहा है और एसपी और गेन परसेंट, एसपी और गेन परसेंट, यदि लॉस है तो लॉस परसेंट ये दिया हुआ है। हम लोग इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे और इसको निकालते हैं। क्वेश्चन में देखो गेन परसेंट दो जगह होल नंबर में है या लॉस परसेंट जो भी है वो गेन परसेंट लॉस परसेंट दो जगह होल नंबर में है, और दो जगह ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है। हम लोग क्या करते हैं, फार्मूला से इस दोनों को निकालते हैं और यूनिटी मेथड से इस दोनों को निकालते हैं। इससे क्या होगा ना, फार्मूला से ये भी निकल जाएगा, नॉर्मल वाला निकल जाएगा, और यूनिटी मेथड से भी दोनों तरह से फ्रैक्शन वाला और नंबर वाला दोनों की प्रैक्टिस हो जाएगी हम लोगों को। ठीक है, देखो ये कैसे निकलेगा। इसका फार्मूला हम लगाएंगे तो सीपी क्या हो जाएगा, CP equals to hundred upon hundred plus होगा या माइनस होगा, प्लस होगा। गेन परसेंट कितना है लिख दें क्या, चलो लिख देते हैं गेन परसेंट। ठीक है, ये फार्मूला हो गया इंटू एस पी। इसमें जब वैल्यू पुट करोगे तो क्या हो जाएगा, hundred upon hundred plus gain percent कितना है टेन, और एस पी हमारे पास है नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। ये कितना आ गया, hundred upon hundred and ten into nine twenty four. ठीक है, कटेगा, चलो दो से कटेगा, दो से काटना स्टार्ट करते हैं हम लोग। सॉरी, इस तरह से थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, ऐसे नहीं करो, इसको सीधे करो। देखो क्या होता है, हंड्रेड टेन है ना, इसको जीरो से जीरो काट दो, इलेवन से देखो ये कट सकता है, इलेवन से एट टाइम्स होगा तो एटी एट हो जाएगा, फिर फोर फोर्टी इलेवन से कट जाएगा ये, राइट। ये वन टाइम्स एट टाइम्स काटोगे तो एटी एट हो गया, नाइन्टी टू में से एटी एट गया, फोर, फोर और four forty four, forty four four times चला जाएगा। ये हमारे पास क्या गया, टेन इंटू एट्टी फोर, इसका मतलब रुपीज़ एट हंड्रेड फोर्टी, ये कॉस्ट प्राइस हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, इसमें हम लोग यूनिटी मेथड लगाते हैं। यूनिटी मेथड कैसे लगाएंगे, देखो सेलिंग प्राइस है और यहाँ लॉस परसेंट कटा गया वीडियो में कि ये जो क्वेश्चन मैंने लिखा बुक से, यहाँ पर गेन की जगह हमने लॉस लिख दिया और क्वेश्चन पहले से लिख के रखा था हमने, उसी तरह से कैलकुलेशन हो गया, सारा आंसर उल्टा पुल्टा हो गया। ठीक है, अभी देखो अब ये सही है, गेन है, तो इसको हमको निकालना है। जैसे हमने कहा था कि इसको हम लोग दोनों को निकालेंगे किससे, फॉर्मूले से, और इस दोनों को निकालेंगे यूनिटी मेथड से। ठीक है ना, तो इसको हम लोग फॉर्मूले से ही निकालते हैं। गेन परसेंट ठीक है, दोनों में आ जाएगा, एक में होल नंबर एक में फ्रैक्शन वाला। इसका सीपी कितना हो जाएगा, सो देखो यही फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे, हो जाएगा hundred upon hundred plus gain percent कितना हो जाएगा ये, जब इसको फ्रैक्शन में मिक्स्ड में है, इम्प्रॉपर में ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस बटा दो इंटू क्या है सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस का है वन सेवन फाइव फाइव। ठीक है, थोड़ा सा इसको सॉल्व करो, ये हमारे पास आ गया हंड्रेड, ये कितना हो जाएगा, नीचे में एलसीएम टू, ऊपर जाके मल्टीप्लाई तो two hundred plus twenty five, two hundred twenty five upon two into one seven five five. ठीक है, फ्रैक्शन डिवीजन में डिवाइड हो रहा है, कैसे इसको सॉल्व करते हैं, इन्वर्ट एंड मल्टीप्लाई।
मतलब ये जो डिवीजन है ये मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये इन्वर्ट हो जाएगा। इन्वर्ट होके ये टू अपॉन ट्वेंटी फाइव आ गया into one seven five five, ठीक है ना। ये सारा रुपीज़ है, याद रखना, लिखते रहना इसको। अब इसको ज़रा सॉल्व करो। 25 से काटोगे ये और ये, हम बड़े नंबर से काट रहे हैं तो 5 से भी काटना स्टार्ट कर सकते हो, बहुत बार कटेगा, हम समझाने के लिए तुमको बता रहे हैं। 25 से ये 4 टाइम्स कटेगा और ये कितने टाइम्स कटेगा, 225 है, 200 कटेगा 8 टाइम्स और एक 25 और है तो 8 प्लस 1 9 टाइम्स, 25 से ये 9 टाइम्स कट जाएगा, ठीक है। 9 से ये भी कटेगा, आ, बिल्कुल कट सकता है। चलो पहले 3 से काटो, एक एक से उतना क्या काटोगे, चाहे एक ही बार काटो, 9 से एक कट जाएगा। 9 से न तो 1 टाइम जाएगा, कितना हो गया 8, 85, तो नौ, सॉरी कितना हो गया, 9 से 9 8 बच गया, 85 हो गया, तो 8 टाइम्स जाएगा, 72 हो गया। और तो उसके बाद क्या, नहीं कुछ गल, गलती हो रही है इसमें, इसको 8 टाइम्स 1 9, 9 ही होगा ना, हाँ ये 9 होगा, ठीक है। 9 से कटेगा 1, तो ये हो गया 8 और 85, तो ये हमारे पास आ गया 9 9 जा होगा ये, सॉरी ये होगा नाइन नौ नौ इक्यासी, फोर्टी फाइव बच गया तो 5 टाइम्स ये हमारे पास आ गया। अभी सबों को मल्टीप्लाई कर दो, क्या आया हमारे पास, 4 into two into one ninety five, four into two eight हो गया, 8 को वन नाइन्टी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे क्या आ जाएगा हमारे पास, एट फाइव जा फोर्टी, नौ अठ बहत्तर और चार छिहत्तर, seven eight and seven fifteen, rupees one five six zero. ये हमारा कॉस्ट प्राइस आया। इतने परसेंट गेन, इस पर यदि इतने परसेंट गेन के साथ बेचोगे तो तुम्हारा सेलिंग प्राइस यही आएगा। तुम इसको चेक भी कर सकते हो, मतलब इसका इतना परसेंट निकालोगे जो आएगा उसको यदि इसमें ऐड कर दोगे ये सेलिंग प्राइस तुम्हारा आ जाएगा। फाइन। इन दोनों को हमने बनाया फॉर्मूले पर और इन दोनों को बनाएंगे हम लोग यूनिटरी मेथड पे। देखो 8% लॉस का मतलब क्या होता है, 8% लॉस का मतलब है कि तुमने 100 जिसका कॉस्ट प्राइस था उसको एट पर एट परसेंट ऑफ 100 कितना हो जाएगा, 8 रुपीज़ ही आएगा। तो उसका सेलिंग प्राइस कितना हो गया, 100 माइनस एट नाइन्टी टू। गेन परसेंट में क्या होता है, 8% प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ, ये यदि तुमने 100 सीपी मान लिया तो eight hundred, eight percent of hundred eight आया, 100 के सामान को तुमने 108 में बेचा। 8% लॉस का मतलब है कि यदि तुम CP, let CP equal to sorry rupees one hundred, ठीक, लॉस कितना हो गया 8%, सॉरी लॉस हो गया रुपीज़ 8, तो इस हिसाब से एसपी कितना हो जाएगा, ये हमारे पास आ गया 100 माइनस एट नाइन्टी टू रुपीज़ 92। अब ये यूनिटरी मेथड का सवाल हो गया है। देखो सेलिंग प्राइस यहाँ दिए हुए है, सीपी पूछ रहा है तो सीपी को हम लोग बाद में रखते हैं। तो ये क्वेश्चन क्या हो गया हमारे पास कि 92 यदि सी एस पी है तो सेलिंग प्राइस 100 है, यदि S P eight five one zero है तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा, यूनिटरी मेथड, ठीक है, डायरेक्ट वेरिएशन।
S P rupees ninety two है, सी पी रुपीज़ हंड्रेड है, ठीक है ना। लैंग्वेज हम नहीं लिख रहे हैं, थोड़ा काम तुम लोग के लिए भी छोड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो सी पी एस पी यदि वन रुपीज़ है तो सी पी हमारे पास आ गया हंड्रेड अपॉन नाइन्टी टू, और एस पी कितना दिए हुए है, रुपीज़ एट फाइव वन जीरो है, तो सी पी कितना हो जाएगा hundred upon ninety two into eight five one zero. Fine. अब इसको ज़रा काटना स्टार्ट करो। पहले हम लोग इसको और इसको काटते हैं, फोर से कटेगा ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स और ये कटेगा कितना, टू एंड थ्री टाइम्स, ठीक है। ये तुम इसको एट्टी फाइव से ये कट सकता है, आ, सीधा डिवाइड कर दो एक बार, डिवाइड करके देख लो एट फाइव वन जीरो को ट्वेंटी थ्री से, ठीक है। ये फोर टाइम्स में जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा, नाइन और थ्री टू या सिक्स, सिक्सटी नाइन, ये हो गया सिक्सटीन और वन, ये चला जाएगा फाइव टाइम्स, फाइव सॉरी ये वन ही होगा ना, ठीक तो है, नहीं फाइव टाइम्स कैसे जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम्स जाएगा, ये सात सेवन टाइम्स जाएगा, ये सात तीन इक्कीस हो गया, दो सात दूनी चौदह और दो सोलह, ये कट गया पूरा, ठीक है। यहाँ जीरो तो यहाँ भी जीरो, ये थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी टाइम्स इससे कट गया। हमारे पास आंसर क्या आ गया, twenty five into three hundred and seventy. इसको मल्टीप्लाई कर लो, कितना ही इसको सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम लोग, कर देते हैं इसको मिटाओ पहले। ये हमारे पास आ गया रुपीज़ जीरो ट्वेंटी फाइव को सेवन से मल्टी फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे हंड्रेड होता है, सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे हंड्रेड सेवेंटी फाइव होगा, हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव का फाइव सेवनटीन, पच्चीस दिया पचहत्तर, सेवेंटी फाइव और उधर कितना था सेवनटीन, सेवेंटी फाइव एंड सेवनटीन हमारे पास नाइन्टी टू आ गया, कितना हो नाइन्टी टू, नाइन्टी टू ही होना चाहिए, ठीक है। Seventy five and seventeen, seventy five, eighty two, ninety two, ठीक है ये, ठीक है। तो ये हमारे पास इस हिसाब से आ, क्या आ गया, ये कॉस्ट प्राइस निकल गया। कहने का मतलब कि इस पे यदि इतना लॉस होता है तो तुम्हें सेलिंग प्राइस इतना आएगा। ये टेस्ट करने का तरीका है कि हमारा आंसर सही है कि नहीं है, इसको कर लेना। लाइक वाइज यहाँ देखो क्या होगा, यदि इसी तरह तुम let C P equal to rupees hundred, ठीक है, लॉस कितना लग गया हमें छः अठारह, ट्वेंटी अपॉन थ्री परसेंट का, इतना ही लॉस लगेगा, हंड्रेड का इतना परसेंट इतना ही आएगा, ट्वेंटी अपॉन थ्री। तो इस हिसाब से सेलिंग प्राइस कितना हो गया, सेलिंग प्राइस हो गया हंड्रेड, लॉस लगा है, कॉस्ट प्राइस में से माइनस होगा, कितना माइनस होगा, ट्वेंटी अपॉन थ्री, यही चीज़ है, ठीक है ना। छः तीन अठारह दो बीस, कितना आ गया हमारे पास, three hundred minus twenty, LCM लेना है इसका, ये इसको एलसीएम ले लो, थ्री हो गया, ये हो गया थ्री हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, ये आ गया हमारे पास टू एट्टी अपॉन थ्री, ठीक है ना, ये रुपीज़। इस हिसाब से यदि यदि यहाँ सौ रुपये यदि कॉस्ट प्राइस है तो इसकी सेलिंग प्राइस इतनी हो जाएगी, ठीक है ना। देख लो, यदि थ्री हंड्रेड रहता, थ्री से डिवाइड हो तो हंड्रेड से आता, लेकिन थ्री हंड्रेड से भी कम है। इसका मतलब है कि सेलिंग प्राइस हंड्रेड से भी कम होगी, होनी भी चाहिए, लॉस लगा है ना, तो हंड्रेड यदि कॉस्ट प्राइस है तो सेलिंग प्राइस नीचे होगा, आ भी रहा है। इसको हम लोग यहीं पे छोड़ते हैं ताकि कैलकुलेशन में हमें हमें आसानी हो आगे में, ठीक है ना। अब क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन बनता है सिंस इसके हिसाब से यदि selling price S P two hundred eighty upon three है तो कॉस्ट प्राइस हंड्रेड है, यही है ना, कॉस्ट प्राइस रुपीज़ हंड्रेड। यदि एस पी वन है तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, ये इधर जाके डिवाइड होगा, डायरेक्ट डायरेक्ट वेरिएशन का क्वेश्चन है, ये इतना हो गया, किस कंडीशन में ये हो सकता है इतना, यदि इसमें इसी से डिवाइड कर दें, ठीक है ना। तो इसमें यदि इसी से तुम डिवाइड करोगे तो सेम काम हम लोग उधर करेंगे। ये यूनिटरी मेथड वाले में ना डायरेक्ट वेरिएशन और इनवर्स वाले दोनों में बहुत अच्छे तरह तुम लोग को बता चुके हैं, बहुत बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। डायरेक्ट वेरिएशन का क्वेश्चन है, ये क्वांटिटी वन हो गया, कैसे हो सकता है यदि किसी नंबर को उसी नंबर से डिवाइड करें तभी रिजल्ट वन आता है। तो इससे इधर डिवाइड किया उधर भी डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हंड्रेड अपॉन इतना, ये फ्रैक्शन में नीचे है डिवाइड हो रहा है, इन्वर्ट एंड मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये three into two upon eighty हो जाएगा, ठीक है ना। फ्रैक्शन से डिवाइड हो रहा है ना, two up two eighty upon three नीचे रहता। कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, करते हैं ना मल्टीप्लाई करते हैं उसको पलट देते हैं, वही किया इन्वर्ट एंड मल्टीप्लाई। अब हमारे पास क्या बच गया कि यदि S P five thousand six hundred है, वन हो गया फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, कैसे हो सकता है यदि इसमें फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें, इधर इतने से मल्टीप्लाई किया, इधर भी उतने ही से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हमारे पास आ गया hundred into three upon two hundred eighty, ये तो था ही, ये फिफ्टी सिक्स हंड्रेड से इधर मल्टीप्लाई हो गया। देखो twenty eight into two fifty six होता है, ये सिंपली एक बार में ही कट जाएगा, ट्वेंटी एट से वन और ये हो जाएगा ट्वेंटी। हमारे पास क्या आ गया hundred into three into twenty, ये हमारे पास आ गया सिक्स थाउजेंड, ठीक है ना, three hundred into twenty six thousand. इस तरह से ये थर्ड क्वेश्चन भी फिनिश्ड।